Hello students, class first बच्चों आइए आपकी जीके की क्लास स्टार्ट करते हैं। जीके के हमारा लास्ट वीडियो में हमारा सभी सब्जेक्ट का रिवीजन कंप्लीट हो चुका था, तो आज हम न्यू चैप्टर के साथ अपनी क्लास को स्टार्ट करेंगे। ठीक है बच्चों, लेकिन एक चीज का ध्यान रखना, आप जो भी मैं आपको न्यू चैप्टर्स पढ़ा रही हूँ उनको ध्यान से साथ के साथ उनको रीड करते जाना, ताकि आपकी नवंबर में जो भी यूटी हो तो आप उसमें रिवीजन दोबारा करोगे तो आपको इजी पड़ेगा कि हमने साथ के साथ उस चैप्टर को पढ़ लिया। ठीक है, तो अपना वर्क भी कंप्लीट करते जाना। चलो आज हम चैप्टर 29 से स्टार्ट करते हैं, that is world of tools. सबसे पहले ये बताऊं मैं आपको कि टूल्स क्या होते हैं। टूल्स होते हैं बच्चों औजार। टूल्स को हम क्या कहते हैं? औजार। Look at the given tools with names. यहाँ पर आपको कुछ टूल्स देखने हैं उनके नेम के साथ। Find these tools in the given word search. यहाँ पर देखो आपको बीच में एक पजल दिया हुआ है, इस पजल में आपको उनका नेम जो है वो सर्च करना है। ठीक है, पहले यहाँ पर टूल्स देखो, टूल्स के साथ सबका नेम दिया हुआ है। ठीक है, देखो number one spanner, saw, wrench, hammer, है ना, ये सभी देखते हो ना आप घर में, क्या बोलते हो आप इसको? हथौड़ा, है ना, रेंच है। ठीक है, एक्स जो कुल्हाड़ी होती है उसको क्या बोलते हैं? Axe, chisel, pliers, screwdriver, scissor, shovel. ठीक है, तो आपको देखो सबके नेम भी पता चल गए है ना बच्चों। तो अब हमें करना क्या है, यहाँ पर जो बीच में आपको पजल दिया हुआ है इस पजल में सबके नेम को सर्च करना है, ऊपर जितने भी हमने टूल्स के नेम पढ़े हैं। अब देखो कैसे, यहाँ पर देखो स्पेलिंग सब ऐसे मिक्स करके दी हुई है, तो हमको ऐसे सर्च करना है। देखो सबसे पहले आएगी यहाँ पर सीजर, इसको ऐसे हम ब्लॉक के अंदर बंद कर देंगे पेंसिल से। ठीक है, सीजर की स्पेलिंग होती है ना S C I double S O R S, scissor. उसके बाद नेक्स्ट देखो यहाँ पर ये आ रहा है स्पैनर। ठीक है, तो ये हो गया स्पैनर। उसके बाद देखो, देखो हो गया। नेक्स्ट देखते हैं, ये है hammer, H A double M E R, ये क्या बन गया हमारा हैमर। ठीक है, और देखो उसके बाद यहाँ पे है W R E N C H, ये क्या बन गया हमारा रिंच। तो देखो हम बनाते जा रहे हैं ना उनकी स्पेलिंग सभी होते जा रहे हैं ना। अब देखो आप इसके बाद नेक्स्ट देखते हैं, देखो एक ये रहा एस ए डब्ल्यू सौ, ठीक है, एक ये हो गया। अब इसके बाद कौन कौन से हमारे नेम बचे हैं? सबसे पहले हम इसमें क्या करते हैं, जो जो हमारे नेम मिलते जा रहे हैं उन पे हम नंबर डाल लेते हैं। ठीक है, तो देखो स्पैनर है ना नंबर वन पर, तो स्पैनर नंबर मिल गया, यहाँ पे हमने लिख लिया नंबर वन। ठीक है, स्पैनर के बाद क्या दिया हुआ है हमें बताओ? सौ, सौ भी मिल, मिल गया, यहाँ पर लिख दिया हमने नंबर टू। फिर नंबर थ्री पर है रिंच, रिंच पर लिख दिया हमने नंबर थ्री। फिर हैमर नंबर फोर पर है, तो हैमर पर हम लिख देंगे नंबर फोर। अब नंबर फाइव पर क्या है बच्चों? एक्स, है ना, तो एक्स हमने ढूंढ ली इसमें। चलो अब एक्स को ढूंढते हैं। तो देखो ये बन गया हमारा ए एक्स ई एक्स, एक स्पेलिंग के अंदर भी वो मिक्स हो सकता है। ठीक है, तो यहाँ पर हम एक्स पर क्या डालेंगे? नंबर फाइव। ठीक है, अब उसके बाद देखो पजल के ठीक नीचे दे रखा है सीजर, तो फाइव के बाद हम डालेंगे यहाँ पर नंबर सिक्स, सीजर। ठीक है, उसके बाद अब देखो नेक्स्ट है हमारा नंबर सेवन। नंबर सेवन देखो यहाँ से है C H I S E L. ठीक है, तो इसको हम ऐसे इसको बॉक्स में बंद करके और यहाँ पर क्या सा डालेंगे? नंबर सेवन। नंबर एट पर है प्लायर्स, तो प्लायर्स कहाँ से आ रहा है? देखो स्पैनर के अंदर से पी, यहीं से शुरू करेंगे, P L I E R S. ठीक है, यहाँ पर इस बॉक्स को हम बंद कर देंगे। तो इस बॉक्स में कौन सा डालेंगे? नंबर एट। ठीक है, उसके बाद में हमारा स्क्रू ड्राइवर, तो वो कहाँ से आएगा? देखो यहाँ पर सीजर वाली लाइन जो है ना लास्ट में, यहीं के ऐसे शुरू करेंगे और स्क्रू ड्राइवर यहाँ तक हमारा आ गया। ठीक है ना, तो देखो स्पेलिंग के अंदर से मिक्स हो जाता है ये। ठीक है, तो यहाँ पर हम क्या डालेंगे? नंबर नाइन। नंबर एट तक हो गया था ना हमारा नंबर नाइन। अब हमारा लास्ट नंबर टेन है शॉवल, तो शॉवल को और ढूंढते हैं हम।
ये देखो नंबर वन जहाँ से जा रहा था ना, वहीं से हमारा नंबर टेन स्टार्ट होगा। तो ये देखो ऐसे यहाँ तक। Shovel S H O V E L ठीक है? तो इसमें हम नंबर वन और फिर यहाँ पे डाल देंगे नंबर टेन। दोनों हो गए हमारे इसी में। तो देखो हमने पूरा पजल सॉल्व कर लिया। सारे टूल्स के नेम हमने इसमें सर्च कर लिए और उन्हें बॉक्सेस के अंदर हमने बंद भी कर लिया। ठीक है? तो आपको करना क्या है? आपको पहले ये चैप्टर पढ़ना है। इस चैप्टर को पढ़ने के बाद सभी टूल्स को आपको उनके नेम के साथ, ठीक है, नेम के साथ याद करना है। और आप कॉपी में क्या कर सकते हैं, आप इनका एक चार्ट पेपर ले सकते हैं। मार्केट में आप टूल्स के नाम से कोई चार्ट पेपर ले आएँगे, उन चार्ट में से आप इनकी पिक्चर्स को सर्च कर, पिक्चर्स को कट करके अपनी कॉपी में पेस्ट कर लेना, ठीक है। जैसे आपने एक्स को पेस्ट किया और उसके सामने हम एक्स की स्पेलिंग लिख देंगे, ठीक है। ऐसे ही नेक्स्ट हमने स्पैनर स्पैनर को पेस्ट किया उसमें से कट करके चार्ट में से और उसके आगे हमने लिख दिया स्पैनर, ठीक है। तो इस तरीके से आप सभी टूल्स की पिक्चर्स को कट करके पेस्ट कर लेना और फिर उनके नेम लिख देना आगे, ठीक है। इस तरीके से हमारा ये चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। ओके बच्चों, आज के लिए इतना ही। Thank you.